छोटा रूप बना कर रात के समय नगर में प्रवेश करूँ त्यूँ आप सिर्वन कर रहे हैं राम चलित मानस से सुन्दर करमांग तीन से आंगे महावीर जी मच्छर के समान अर्थात अतियंट छोटा रूप धारन पूरवग नरो में सिंग रूप ऐसे श्री राम चंद्री जी को सुमर्ते लंका को चली यह मशक समान मच्छर का अर्थ यह कि अपने कपी रूप को बहुत छोटा कर लिया मशक सब्द उपमा में पड़ा है उपमा उपियोग में बड़ा अंतर रहता है तालाव की उस्मा समुत्र से और मनुष की इंद्र से दी जाती है और नरहरी को सुमर्ते चली अर्थात नरों में सिंग जो रगनाथ उन्हें अत्वा नर सिंग जी का इस्मर्ण किया यदी कि यदी कहो कि उपास निय ते सु रूप तर का क्यों इस्मर्ण किया जो तो समाधान यह है कि रगनाथ जी का आज जाए शिया रहा है जय बाते हैं रगनाथ जी का रूप दया में है और इन्हें उपद्रव करना है इस कारण काराल रूप नर सिंग को इस्मर्ण किया अत्वा नाइस्तान में रगनाथ जी और हरी हर इस्तान में सुग्रीब जी को इस्मर्ण किया त्योंकि यह दोनों इनके स्वामी हैं चोथे यह की रावन ने अपनी मिर्तु नर और बानर के हाथ मांगी थी तो उसी कारण से नर और बानर को सुमर्ण कर लंका में चली कोई मसक समान के अर्थ में बिलाव के समान बड़ा रूप धरा यह कहते हैं परन्तु यह संदेटित नहीं होता बास्तब में मसक का अर्थ बहुत छोटे रूप का है जैसे आगे लिखा है अति लदी रूप धराओ हन्माना क्योंकि यदि मसक का अर्थ अच्छ मच्छा करें तो अंगूठी कहां रही यह संका होगी यह से यह ठीक नहीं लंकिनी नाम एक छटी छटी हुई राग्छसी थी सो महावीर जी को देख बोली अरे मुझे त्रसकार कर कहां जाता है त्रसकार रहे हैं तो बता हां मुझे अपमान कर कर का जा रहा है यह ते अज़त सामने वह अंगूठी को कि लिए अंगूठी के मुख में एती शीटा जी का तो बा अंगूठी अब यह संत लोग भक्त लोग जो भी है तो वे जब मच्छर के समान बन गए तो अंगूठी का रही है तो अंगूठी मों में केसे रही वाको प्रिशन कर रहा है तो अब आगे मिले हुआ पर यह भक्तों बहुत खास कथा चल रही है यह सुन्दर काइं की जनवास नहीं मारा में सट मोरा जानव से नहीं मारा में सट मोरा मोरे अहरे लंका करे चोरा मोश्ट के एक माहा का पिहानी रूधार बाहमत दर नीठन मानी और बोली मूर्ख मेरे भेत को तु नहीं जानता लंका में जो चोर आती हैं मैं उन सब को खा जाती हूं महावीर जी ने उसके एक महा बेग से घुचा मारा कि उसके मुख से रुधर बहनी लगा और वा घूम कर धरनी में गिर पड़ी पने सबार वोटी सो लंका जो रे पाने बिने संका जा बेरा बने बिर्मा बर दीना चाला तै बेरंच का मोई चीना फिर वहा लंकनी सवाल कर उठी और हाथ जोड़कर संका बिंती करने लगी संका का यह मर जाए या हमारी सरन हो नहीं तो कोला हाल करने से पुकार पड़ जाएगी मतलब वागत चलाएगी तो औरों की नीन खुल जाएगी पेरे पहती नहीं वागत जब बिर्मा जी ने रावन को बर दिया तो चलते समय मुझे यह पैचान बताई थी विकल होसे से जब कपी मारे तब जाने से निसे चरे संगारे ताते मोरे अति पुन्य बहूता ते काउने निराम कर दूता कि जब कपी के मारे से तू ब्याकुल हो जाए तब जानने की अब राक्षस मारे जानगे जो बानर जानकी की सुद्ध को आवेगा उसी के मारने से तू ब्याकुल होगी हे तात मेरा बड़ा भारी पुन्य है जो तुमें से रगनाज जी के दूत को देखा लंकनी को ब्रह्मा जी ने पहले ही बता दिया था जब कोई सीता जी को ढूंडने आएगा वो आप पर प्रिहार करेगा उससमें आपका अंतिम समय होगा तात सबही आपका सुक दरही तूलाए के अंतुलानता इसा कले मिले जो सुक इसलव सत संग लकानादी शियरामे चंद्रे शंकरे यों जै शियराम जै अन्हरी की जै ये पुत्रे साथ सुर्ग भू लोग भू लोग सुर्ग लोग के महल महल को जान लोग तप लोग सत लोग और अवग अर्थात मोग चे सालो के सामिव सायुज सहरू इन सब के मुख को तराजू के एक और रखे तो भी वह सब मिलकर उस मुख के बरावर नहीं होता हूँ जो लव हर के सत्फंग में होता है इत्तो बड़ो महल हो को तराजू पे भी तोलोग ही नही तो भी वाक वाको नहीं होका पूर्ड जो मौ सत्फंग में करें शे सुक प्राप्त होगा वसंग वाक को बता रहे हैं है कुँक्डिक कटी-पेट्य क्छष ओह ये नहीं। तो भी वहाद नहीं मिलकर उस सुख के बराबर नहीं होता एक नीचे पल की को छू कर उठ जाता है उतने काल का नाम निवेश है तुला का भारी पला धर्ती पर जुके आता है हलका उपर जाता है इसी प्रकार सत संग की मुख की इसता धर्ती पर है सब गर्द सुख मुचे लोक में है इसे हलके है मतलब सब लोक सब लोक में इसकी इससे हलकी है सच संग से पिर्वेश नगर की जे सब काजा हिर्दे राके कौं सले पुरे राजा गरल सुदारि पुकर में ताई गोपा जैसे इंदू अनले सते लाई नगर में पिर्वेश कर और रगुनात जी को हिर्दे में रखकर सब काज सब काज कीजिए उसको विश अमृत्य सत्रू मित्र समुद्र गोपज के समान अगनी सीतल होती है गरुए गरुए समर रहनू समताई राम करपा कर चित वह जाई आतिला दीरुपे दराओ अनुमाना पैता हो नागर सुमर भागो माना भारी सुमेर परवत धूरी के समान हो जाता है जिसको स्री रगुनाज जी की किरपा द्रिष्टी से देखती है यह सब बात है महावीर जी मैं हुई गरल सुदा यह कि इंद्र ने जब बज्र मारा तो मरे नहीं किन्तु अमर हो गए तो बागे में भी मरे तो नहीं आमार हो गए तो वो गरल सुदा है बाबा पाप है अपन जो किये है ने जो आम चोपाई में दाव है गरल सुदा सत्रू रूप थी जो सो मित्र हो गई समद्र गो का खुर गव को खुर हो गया लंका जल जलाने में अगनी इन को सीतल होगी रावन जो सुमेरु के समान था सो धूरी धूर हो गया महावीर जी ने बहुत छोटा रूप बनाया और भगवान को इस मरण कर नगर में भुचे अब उच से ही छोटा रूप धर के चले कि कोई देख ना ले हलके हो गई मंदर मंदर पिर्तिकार सोधा देखे जहां ताने गित योदा गया हो दसानन मंदर माई आती ही बेचेत्र कही जात सोनाई पिर्तिक मंदर महावीर जी ने ढूड़ा जहां तहां अनन्त योदा देखे रावन के मंदर में गए महाई ऐसा विचित्र है कि कहा नहीं जाता सेन किये देखा कपिते ही मंदर में ना देखे बेधे ही महावीर जी ने उच को सोते देखा परन्तु मंदर में जानकी जी को नहीं देखा ये सकुन महावीर जी को अच्छा हुआ के सत्रू को सोता देखा अगर सत्रू है कोई सो तो मिले तो सबने अच्छों है मार तकें बावब परास करते हैं सोच लगे कहा याब आए जाओं कहा दरस सी ताह कर पाओं सोचने लगे कि अब कहा जाओं और कैसे जान किजी का दर्शन पाओं बिन देखे जो सी ताही जाओं कैसे बादन पिरुई दिखाओं जहां में बांद पूचे कुसलता जो जान की को बिना देखे जाओं तो कैसे पिरुई को मुख दिखलाओंगा जाम बंद जाम बंद जब कुसल पूचेंगे कि जान की अच्छी है तो क्या उत्तर दूँगा कवन उत्तर में देहूंत ने जाई पवन तने मन मैं पच्छताई निस्चर गोर ब्यंकार राई सीता की सुदें को नकाई तब उन्हें जाकर क्या उत्तर दूँगा महावीर जी मन में पच्छताई बढ़े बढ़े भूर राख्छत रहते हैं कोई जान की सुद नहीं बता सकता पूछाओं कहीं कहो के जाई जाना के सुता को दे बताई अब कित से जाकर पूछू कौन जानकी को बता देगा जहांते सुद्धू राख्छत सी राख्छत है भावान एक पोन देख सुभावा हरी मंदर तावेन बनावा फिर एक सुन्दरिस्तान देखा जो राख्छत सी मंदर से भिन रचना का था अत्वा एक हरी मंदर हवीशन के मंदर के निकट पिर्थूप की बना था पिर्थक अलग पिर्थक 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 राम नाम मैं अंका ते ग्रह सोवा बारन ना जाय दे कैमन मोहा उस मंदर पर राम का नाम अंकित था ऐसे सुन्दर घर का वर्णन नहीं हो सकता जो देखते ही चित को मोह लेता था रामा युदे अंक तो गिर्थ बरन ना जाय नव तुलची का बिंद ताहां देखे हरत का पिराए लखन श्रिया मैं चंद्र संकर हरी जे जे श्रिया राम जे